बताएंगे, डंके की चोट पे खड़े होकर बताएंगे, मस्जिद के स्पीकर में खड़े होकर बताएंगे कि तुम।
इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इस काम को आगे बढ़ाने और अवेयरनेस फैलाने के लिए मुझे आप लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है। आप पेट्रियन, ONLYFANS या सिंपली Paypal के थ्रू सपोर्ट कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आपकी सपोर्ट मेरे लिए बहुत मायने रखती है।
हेलो एवरीवन, क्या हाल है आप सब लोगों का? It has been a while, I know मैं काफ़ी अरसे से गायब थी और यानी अभी वापस आना है, मगर मैंने कहा वापस आके एंट्री करूँ तो ज़रा धमाके वाली एंट्री की जाए। वैसे भी मैं जहाँ भी जाती हूँ धमाका हो ही जाता है। पाकिस्तानी होने का ये एक तो फ़ायदा है, <laughs> धमाके करते रहो जहाँ भी जाओ। एनीवेज, मैं आपसे ये शेयर करना चाह रही थी कि न्यू ईयर्स की ईव पे मैं ना एक वाटर पार्क पे गई। आ, ये वाटर पार्क विंजर में है, इंडोर वाटर पार्क है। तो मैं लास्ट टाइम भी एक वाटर पार्क पे गई थी, तो मैंने एक चीज़ यहाँ पर जो कॉमन देखी है, अब आजकल मैं जब वाटर पार्क्स में जाती हूँ तो मैंने बहुत सारी हिजाब में लड़कियों को देखा है, यानी एक इंक्रीज देखी है मैंने, क्योंकि 25 साल में पहले नहीं दिखता था ऐसा। हम वंडरलैंड जाते थे जहाँ पे कभी कभार कोई नहीं दिखता था आपको हिजाब के साथ विद अ बुरकीनी। अब आप जो जाते हो, जहाँ भी जाते हो, आपको वाटर पार्क में दिखता है। और ये नहीं कि सिर्फ एक दिख गया, दो दिख, नहीं नहीं, दस बारह पंद्रह, like they are growing, right. तो एक तरफ तो मैं ये देखती हूँ कि देखो यार, एटलीस्ट ये बंदियां, एटलीस्ट इन लड़कियों को ये तो इजाज़त है कि ये आकर वाटर पार्क में अपने आप को एंजॉय कर सकते हैं। छोटी बच्चियां भी थीं और बड़ी औरतें भी थीं, you know, और उनके मर्द वहां उनके साथ थे अपनी बेटियों के साथ, वाइफ्स के साथ। And I was very happy to see that. Even though वो बड़ी दाढ़ी वाले भी थे और बैठे हुए थे, एक आंटी तो पूरे वो हिजाब करके यूं करके बैठी थी, मगर उनके बच्चे जो थे पूरे वो हिजाब में पूरा जब्बा पहन के वो पानी में उतरी हुई थी। दैट इज परफेक्टली फाइन, क्योंकि मुझे ये खुशी है कि एटलीस्ट इनको वो जो छोटी छोटी खुशियां होती हैं ना औरतों को मिलनी चाहिए, वो मिल रही हैं। अब जो जिस जगह पे मैं गई हूँ वहां पे मेरा सवाल ये हुआ कि ज्यादातर लड़कियां, जैसे कि मैं कहती हूँ कि सौ लड़कियां जो हैं वहां बिकिनी में थी, ओके, और पंद्रह लड़कियां वो हिजाब पहन के पूरा वो ब्लैक सूट पहना हुआ था। चंद लोगों ने बिल्कुल टाइट ब्लैक सूट पहना था, उसके ऊपर झब्बा पहना था, चंद लोगों ने ऊपर झब्बा नहीं पहना हुआ था। अब ऑब्वियसली अगर आप सौ औरतों में, ओके, जिन्होंने बिकिनी पहनी हुई है, और उसमें पंद्रह औरतों को ऐसा खड़ा कर दो जिन्होंने हिजाब पहना हुआ है, तो आपकी आंख नेचुरली उनके ऊपर जाएगी जिन्होंने हिजाब पहना हुआ है। ये नेचुरल एक चीज है। अब इसकी एग्जाम्पल मैं आपको देखती हूँ कि जब आप गाड़ी चला रहे होते हो हाईवे पे, तो आपको येलो गाड़ी या आपको रेड गाड़ी जो है वो ज्यादा दिखेगी बनिस्बत सिल्वर, ब्लैक या वाइट, क्योंकि there so many of those cars, right. वो ज्यादातर मेजोरिटी में होंगी और जो माइनॉरिटी में कार्स होंगी आपको वो ज्यादा दिखेंगी क्योंकि दे स्टैंड आउट मोर। तो इसी तरह से जब मैं वहां गई तो एक बंदी जो थी, शी स्टूड आउट मोर। बाकी भी औरतें थी बिकिनीज में, मैं खुद बिकिनी में बैठी, you know, I went in bikini and उसका फिगर बड़ा अच्छा था। मैंने उसका फिगर भी चेक किया, मैंने फिर उसका फिगर जब देखा तो उसका, यानी she had she was pretty heavy on top right मैं उसको देख रही थी and I was admiring her मैं उसको एडमायर कर रही थी। uh, और ये भी सोच रही थी कि भाई रियल है कि फेक है राइट मेरा भी दिमाग ना मर्दों की तरह चलता है। खैर एनीवेज दिमाग में मेरी बात ये आई कि पॉइंट जो है आपका ये ऊपर से नीचे पहनने का, वो ये है कि आपके ऊपर मर्द की नज़र ना जाए राइट मगर एक औरत होते हुए मेरी नज़र उधर गई और नोटिस की उस चीज़ को। तो क्या कपड़े पहनने से ये चीज़ हो जाती है? You know अगर वो मेरे ख्याल से बंदी बिकिनी में होती तो उसको शायद इतने लोग नहीं देखते क्योंकि वो ब्लेंड इन कर जाती सबके साथ। मगर क्योंकि वो स्टैंड आउट कर रही थी, उसने टॉप टू बॉटम वो पहना हुआ था। It's like the opposite अगर आप पाकिस्तान में चले जाओ और सारी औरतें बुरके में हैं और एक बीच में बिकिनी पहन के खड़ी हो जाएगी तो वो ज़्यादा आपको स्टैंड आउट करके दिखेगी राइट अच्छा तो ये बात हो गई, मैंने भी देखा, मेरा बॉयफ्रेंड है, मैंने उसको भी कहा, मैंने कहा, देखो यार यार ये क्या है? ये तो छुपाने की चीज़ है, मगर मेरा फोकस उधर ही जा रहा है बार बार फिर उसके बाद हम खाने बैठे तो वहाँ पर एक अंकल आए, अपनी पूरी फैमिली के साथ आए हुए थे और मैं उनकी वीडियो यहाँ लगाती हूँ आपको। ये अंकल यूएस का प्रिंट जो है, फ्लैग का प्रिंट, उसके शॉर्ट्स पहन के, पानी टपकता हुआ बनियान पहन के यहाँ नमाज़ पढ़ रहे हैं। और ये यानी पानी वहाँ पर है, लोग वहाँ पे you know it's not the most cleanest place हालाँकि बहुत क्लोरीन वगैरह सब कुछ होता है, मगर स्टिल कोई नमाज़ पढ़ने वाली जगह नहीं थी, मगर उन्होंने वहाँ नमाज़ पढ़ी। फिर उसके बाद उसके बाद इनकी बेटी थी या पता नहीं इनकी वाइफ थी, या पता भी नहीं चलता ना भैया एज तो इतनी छोटी छोटी लड़कियाँ तो शादी कर लेते हैं। वो आई और पानी टपकता हुआ, टिप टिप बरसा पानी, उन्होंने आके वहाँ नमाज़ पढ़ी और मैं उसकी आँखें देख रही थी, क्योंकि वो नमाज़ तो पढ़ रही थी मगर उसका फोकस इधर उधर लगा हुआ था। एंड I could tell क्योंकि इतनी चीखम चिल्लाई वाली जगह पे जहाँ बच्चे पागलों की तरह घूम रहे हैं, आप वहाँ कैसे फोकस कर सकते हो? मुझे खुद बताएँ आप। तो मैंने ये सवाल <laughs> जाकर उठाया है और मैं ये सवाल पूछना आप लोगों से भी चाहती हूँ कि क्या ये हलाल है? आई मीन ये आपकी जो नमाजें हैं, क्या ये कबूल होंगी? और मुझे तो ये पता चलता है भाई, जब मैं मुसलमान थी कि आप नमाज़ बाद में भी पढ़ सकते हैं, कज़ा भी पढ़ सकते हैं। तो ये दिखाने के लिए क्या है? लाइक वाई इज़ दिस और फिर सिर्फ़ इन्हीं दोनों को नहीं देखा मैंने वहाँ पे। मैं जब जा रही थी बाहर तो बाहर भी मैंने दो मुसलमानों को देखा जो वहाँ नमाज़ पढ़ रहे थे, क्योंकि उनकी नमाज़ ना छूट जाए भाई। सो, ये अब कनाडा का ये हाल है और मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है भैया, आप नमाज़ पढ़ो अपनी, वो जो भी है करो अपना। मगर मेरी बेटी वहाँ पे थी और मेरी बेटी भी थी और एक और भी हमारे साथ बच्ची थी, तो दोनों ने दोनों ने सवाल ये किया कि ये ये लोग ऐसे क्यों कपड़े पहनी हुई हैं? और वो मेरे ख्याल से पहला दिन था जहाँ मुझे मेरी बेटी को समझाना पड़ा कि भाई ये रिलीजन है, और मैंने उसे यही कहा, तू शुक्र मना कि तू पाकिस्तान में नहीं, वरना तेरे को भी यही पहनना पड़ता। तो यूँ मेरी शक्ल देख रही थी। So this is what is going on in Canada.
और यानी मैं ये भी कह रही हूँ ना कि पॉजिटिव चीज़ है, क्योंकि इन बेचारियों को पहले तो घर से बाहर निकलने नहीं दिया जाता था, एटलीस्ट बेचारियां बाहर तो निकली हैं। मगर लॉजिक जो आपके दिमाग में है कि आपने कपड़े पहने हुए हैं तो आपको कोई नहीं चेकआउट करेगा, आपको कोई नहीं देखेगा, it's totally out of the window, it has nothing to do with the clothes. जहां पर आप जैसे हैं वैसे घुल मिल के रहोगे तो ब्लेंड इन हो जाओगे, और अगर नहीं होगे तो फिर स्टैंड आउट करोगे और फिर आपको लोग और ज्यादा देखेंगे। एनीवेज गाइस, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो थम्स अप देना मत भूलना, शेयर करना मत भूलना, और मुझको बताओ मुझे कितना मिस किया है आप लोगों ने। यार मैं एक साल हो गया ऑलमोस्ट मैं यहाँ पर यूट्यूब पे नहीं हूँ। Anyways like and share the video और इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Let's grow this channel once again like we did before. Bye.
Paypal के थ्रू सपोर्ट कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आपकी सपोर्ट मेरे लिए बहुत मायने रखती है।